Good morning students. Today's next point, chapter number 8, class 7th, destruction caused by cyclone. Destruction caused मतलब जिससे कि तरह तरह के नुकसान होते हैं, डिस्ट्रक्शन फोर्स होते हैं। डिस्ट्रक्शन फोर्स जैसे एयर, विंड, इनसे भी क्या होता है, कुछ हार्मफुल इफेक्ट होते हैं, जनरेट होते हैं। तो cyclone के डिस्ट्रक्शन कोज देख रहे हैं अपन कि cyclone से क्या-क्या चीज़ों में हानि होती है, नुकसान होता है, हार्म होता है। फर्स्ट है, आपको जो रेड पेन से अंडरलाइन कर रखी है वो चीज़ें आपको नोट्स के फॉर्म में राइट करनी है। तो फर्स्ट पॉइंट बना लेंगे इसको एरो लगा के, और सीरियल नंबर भी दे सकते हैं। The violent stormy winds accompanying a cyclone damage house. जो वॉयलेंट स्ट्रॉमी विंड्स होती हैं, जो काफ़ी डेंजरस होती हैं, वो क्या कर देती हैं, हाउसेज को डैमेज कर देती है, घरों को नुकसान पहुंचाती है। इलेक्ट्रिक पोल्स उससे अफेक्ट होते हैं, वो उखड़ के गिर जाते हैं। इंडस्ट्रीज भी इफेक्ट होता है, इंडस्ट्रीज भी क्या हो जाती हैं, इस cyclone से इफेक्ट होती हैं, इफेक्टेड होती हैं। स्कूल्स भी इफेक्टेड होते हैं, छुट्टियां हो जाती हैं क्योंकि डेंजरस बारिश वगैरह होती है, और भी कई टाइप से नुकसान हो सकती है, तेज़ तेज़ हवाएं चलती हैं। हॉस्पिटल्स, व्हीकल्स, क्रॉप्स एक्सेट्रा। तो क्रॉप भी क्या हो जाती है, डिस्ट्रॉय हो जाती है, नष्ट हो जाती है, और व्हीकल्स वगैरह सब पे इफेक्ट पड़ता है। तो बहुत फास्ट विंड्स के साथ बारिश होती है, तो ऐसे में जो आर्मी वगैरह ऐसे एरियाज को खाली करवा देते हैं। वहाँ आर्मी के मेजरली क्या होते हैं, स्ट्रिक्ट ऑपरेशंस होते हैं और उन एरियाज को खाली करवा दिया जाता है और उनको सेफ्टी पैलेस पे भेज दिया जाता है। Causing a great loss of property, तो अपन कह सकते हैं इनसे काफ़ी ज़्यादा प्रॉपर्टी का नुकसान होता है। The fast moving flood water of the sea brought in by a cyclone destroys roads, railway tracks and crops, uproot trees, reducing soil fertility etcetera. Next point है, जो फास्ट मूविंग cyclone होता है उससे तेज बारिश होती है, बारिश से फ्लड आ जाती है, बाढ़ आ जाती है, ठीक है, और इस बाढ़ की वजह से काफ़ी सारा रोड्स डैमेज हो जाती हैं, ट्रांसपोर्टेशन इफेक्ट होता है इससे, रेलवे ट्रैक्स क्या हो जाते हैं, पानी में डूब जाते हैं, ठीक है, तो ट्रेन का संचालन भी रुक जाता है। क्रॉप्स, खेतों में पानी पानी भर जाता है चारों तरफ, तो क्रॉप्स डैमेज हो जाती है। ट्रीज क्या होते हैं, जड़ सहित ही उखड़ जाते हैं। सॉइल फर्टिलिटी भी रिड्यूज होती है क्योंकि तेज बारिश की वजह से पानी के साथ अपवर्ड्स जो सॉइल है वो क्या हो जाता है, सॉइल इरोजन हो जाता है, वो बह के चली जाती है। तो ये आपका सेकंड पॉइंट आप नोट कर लेंगे। थर्ड है, the continuous heavy rains brought by cyclones many further worsen the flood situation In the area the floods pollute drinking water sources causing water borne disease like a typhoid and dysentery. देखिए, तेज बारिश की वजह से फ्लड आता है, फ्लड जो बाढ़ होती है, बाढ़ की वजह से चारों तरफ गंदा पानी पानी हो जाता है, तो पीने के पानी के रिसोर्सेज वो भी क्या हो जाते हैं, पोल्यूट हो जाते हैं, और जो पोल्यूटेड वाटर यदि पियेंगे तो उससे काफ़ी सारी डिजीज होती है, टाइफॉइड, डेस्ट्री, मलेरिया भी हो जाती है, क्योंकि चारों तरफ पानी पानी होने से मॉस्किटोज भी ग्रो कर जाते हैं और उससे मलेरिया भी फीवर आ जाता है लोगों के, क्योंकि मच्छर लार्ज क्वांटिटी में ग्रो कर जाते हैं। तो ये थर्ड क्या था, कोज था। नेक्स्ट लास्ट ये कोज राइट कर लेंगा, कर लेना आप। Cyclone cause server breaker in communication and transport system. Cyclone की वजह से देखिए कम्युनिकेशन सिस्टम कैसे बेकार होगा, क्योंकि अभी अभी अपन ने देखा है इलेक्ट्रिक पोल और जो इलेक्ट्रिक पोल्स काफ़ी हार्म होता है उन एरियाज में, तो ऐसे में कम्युनिकेशन टूट जाता है, ठीक है। जो टेलीफोन वगैरह के नेटवर्किंग जो पोल्स होते हैं वो भी डैमेज हो जाते हैं, ऐसे में कम्युनिकेशन फ़ोन की कनेक्टिविटी हट जाती है। ट्रांसपोर्ट सिस्टम ब्रेक हो जाता है, क्योंकि जो रोड्स या तो डैमेज हो जाती हैं या पानी में डूब जाती हैं, और जगह जगह से काफ़ी सारे चीज़ें क्या हो जाती है, डैमेज हो जाती है। तो ये क्या है, कुछ इफ़ेक्ट्स हैं जो कि cyclone की वजह से होते हैं, कोज्ड, जिनसे नुकसान होता है। तो ये आपको अपनी नोटबुक में नोट कर लेना है। नेक्स्ट पॉइंट अपन safety measures against cyclone next point में, नेक्स्ट वीडियो क्लास में डिस्कस करेंगे। Thank you, have a nice day.